अस्सलाम वालेकुम class. This is our second lecture of general knowledge and मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पिछला याद है अभी भी। और अब हम करते हैं पेज नंबर फिफ्टीन। तो पेज नंबर फिफ्टीन पे हम देखते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन है what is normal body temperature of human body human body यानी कि इंसानों की जो बॉडी होती है उसका नॉर्मल टेम्परेचर क्या होता है। जैसे हमें फीवर हो जाता है तो हम कहते हैं टेम्परेचर हो रहा है हमें, हमारा जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो हमारा टेम्परेचर हाई होता है और हमें मेडिसिन देता है, तो उसे कैसे पता चलता है कि हमारा टेम्परेचर हाई है या हमें बुखार हो रहा है? वो चेक करता है। किससे चेक करता है? थर्मोमीटर से। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हमें पता हो कि हमारा नॉर्मल टेम्परेचर क्या होता है, यानी कि अब जब हमें बुखार नहीं है तो हमारा टेम्परेचर क्या है। हमारे पास टेम्परेचर के दो स्केल्स होते हैं, एक होता है फ़ारेनहाइट और एक होता है सेंटीग्रेड। तो जब हम नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर की बात करते हैं तो हमारे पास 98.6 फ़ारेनहाइट और सेल्सियस स्केल पे 37 डिग्री सेल्सियस हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है। तो when I will ask what is the normal body temperature of human body, you will answer me 98.6 Fahrenheit और 37 degree centigrade is the normal body temperature. Similarly, moving to the next question, question number 7, which trees are the tallest in the world? कौन से ट्रीज जो हैं वो दुनिया में सबसे लंबे ट्रीज होते हैं? तो हमारे पास इसका आंसर है redwood trees in California are the tallest trees. California जो है वो अमेरिका की एक स्टेट है, वहां पर रेडवुड ट्रीज, ट्रीज का नाम है रेडवुड ट्रीज, वो बहुत लंबे होते हैं, बहुत ज़्यादा लंबे ग्रो करते हैं वो। तो वो ट्रीज जो कैलिफोर्निया में मौजूद हैं जिनका नाम रेडवुड ट्रीज है, वो दुनिया के टॉलेस्ट लंबे ट्रीज हैं। ठीक हो गया। अच्छा जी, आगे है name the device which is used to know the direction. ये तो आप लोगों को पता होगा कौन सी ऐसी डिवाइस है जो डायरेक्शन मालूम करने के लिए हम यूज़ करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम अगर बोट पे जा रहे हैं और सी में जा रहे हैं हम कहीं पे, या ओशन में है कहीं पे हम, और हमें नहीं पता कि हमने कहाँ जाना है, आपने कार्टून्स में भी देखा होगा, तो वो क्या करते हैं डायरेक्शन मालूम करने के लिए कंपास यूज करते हैं। तो compass is used to locate the direction. Next question is which trees does not possess wood. किन ट्रीज के अंदर वुड नहीं होती? हम लोगों ने जब ट्रीज पढ़े थे, प्लांट्स पढ़े थे, तो हमने बताया था कि जो ट्रीज होते हैं उनके अंदर वुड होती है जिसे हम उनके स्टेम कहते हैं, अंदर ब्रांचेस होती हैं, उनके अंदर लीव्स होते हैं, उनके अंदर रूट्स होती हैं, शूट्स होती हैं, वगैरह वगैरह। तो ऐसे कौन से ट्रीज हैं जिनके अंदर वुड नहीं होती? तो वो है बनाना ट्री। जो बनाना ट्री होता है उसके अंदर वुड नहीं होती, उनकी जो स्टेम होती है वो सॉफ्ट होती है, वो लीव्स की ही बनी हुई होती है, जिसे हम ट्रंक भी कहते हैं। तो जो बनाना ट्रीज है उनके अंदर वुड नहीं होती है। नेक्स्ट है which is the slowest animal of the world. ये तो आप लोगों को पता होगा कौन सा स्लोएस्ट एनिमल है, स्नेल जो आप लोगों ने मुझे बताया हुआ है कि आप लोगों के घरों में जो दरख्त हैं उनके ऊपर भी कभी कभी बैठी हुई होती है। तो snail is the slowest animal of the world. और आप लोगों ने नेट पे ज़रूर देखना है कि स्नेल कैसा होता है, ठीक है। तो आज हमारा टॉपिक यहीं तक था। ये पांच क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों को आने चाहिए जब आप लोगों का पेपर होगा और जब टीचर सुनेंगी तब भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक हो गया, ओके जी, अल्लाह हाफिज़।